नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका एनडीसी निशुल्क क्लासेस में और अभिनंदन है। तो पिछले दोनों टेस्ट बहुत ही अच्छे रहे, कुछ फर्स्ट टेस्ट में एक दो गलती थी, लेकिन पिछले टेस्ट में मैंने आपको जो बताया था कि तेरह नंबर क्वेश्चन में क्रिया के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं, ये प्रश्न आपको दिया था, जिसका आंसर बहुत स्टूडेंट्स ने कमेंट बॉक्स में सही भी किया। तीन भेद किए, कर्तरी, कर्म और भावे। तो इस प्रकार से भेद किए गए थे और बाकी जो क्वेश्चंस थे उनके आंसर बता दिए गए थे और एक आध जो क्वेश्चन में डाउट था उसको मैंने शायद पिन कर दिया, नहीं किया तो अब तक आ, कर दिया जाएगा। तो अब हम आगे चलते हैं। देखिए बहुत अच्छे प्रश्न है। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आपके डाउट्स क्लियर होने चाहिए। और कल संडे है और कल संडे को बीकानेर में ऑफलाइन REET का एक टेस्ट पेपर रखा गया है, जिसमें अब तक बहुत से अच्छे रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं और बहुत अधिक स्टूडेंट पेपर देने के लिए आएंगे भी। तो देखेंगे उनमें से कितने। अपना टारगेट ये कंपटीशन नहीं है कि हमारी कट ऑफ क्या रहती है, टॉप कौन करता है, क्या टॉप रहना अच्छी बात है। हमें ये देखना है कि हम सौ का स्कोर क्रॉस कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं समय नष्ट न करते हुए। <coughs> चलिए तो हम फर्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं, फटाफट स्पीड से करेंगे। आज बारिश का माहौल है तो कहीं लाइट वगैरह की प्रॉब्लम ना आ जाए। निम्न में से पूर्व पद प्रधान समास है। बहुत सरल क्वेश्चन से हम कठिन की ओर चलेंगे। पूर्व पद प्रधान किसमें होता है? आप जानते हैं पूर्व पद प्रधान क्या द्वंद्व में होता है, तत्पुरुष में होता है, बहुव्रीहि में होता है, किसमें? तो हम जानते हैं अव्ययी भाव समास में पूर्व पद प्रधान होता है। तत्पुरुष समास में प्रधान पद माना जाता है। कौन सा पद प्रधान होता है? यह सरल प्रश्न न समझें, आपकी तैयारी अच्छी है, जिसकी तैयारी अच्छी है उसके लिए प्रश्न सरल है। बहुत स्टूडेंट्स ने कमेंट किए कि सर सत्तावन सही है, अट्ठावन सही है, बढ़िया चीज है, बताया करो, इससे अच्छा रहता है ताकि थोड़ा लगे कि हाँ वास्तव में स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो तत्पुरुष समास में कौन सा पद प्रधान होता है? तो हम सब जानते हैं इसमें उत्तर पद प्रधान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है? आप ऐसा नहीं कि घास काटे हुए नहीं, मैं एक एक चीज क्लियर करते हुए चल रहा हूं। कौन सा पद प्रधान होता है? तो देखिए द्वंद्व समास में पूर्व पद, उत्तर पद, अन्य पद या उभय पद। तो हम जानते हैं इसमें उभय पद प्रधान होता है। निम्न में से अन्य पद प्रधान किसमें होता है? तो हम सब जानते हैं इसमें बहुव्रीहि समास में अन्य पद प्रधान होता है। जैसा कि आपको पता चल चुका होगा कि मैं सही आंसर लगा रहा हूं, हो सकता है थोड़ा फास्ट चल रहा हूं, अब नहीं चलूंगा। रसोई घर का समास विग्रह क्या होगा? आपने बहुत से पिछले पेपर, ये ज्यादातर मैं पिछले पेपर्स के क्वेश्चन उठाए। रीजन क्या है कि उससे हमें उनके स्तर का पता लगता है कि वो किस प्रकार के स्तर के प्रश्न बना रहे हैं। बाकी आपको किसी भी टॉपिक में अगर डाउट हो तो अपने यूट्यूब पे सारे टॉपिक पढ़े हैं, आप वहां से वो देख सकते हैं। रसोई घर का समास विग्रह क्या होगा? रसोई का घर, रसोई में घर, रसोई के लिए घर या रसोई और घर। तो हम जानते हैं रसोई यानी रसोई कहते हैं किसे? रसोई कहते हैं जो जो किचन में जो कार्य किया जाता है, भाई जो खाना बनाने की प्रक्रिया वही तो रसोई है।
तो यानी उस रसोई के लिए जो घर होता है वो रसोई घर होता है। देवालय तो देव का आलय थोड़ी होता है, देवों के लिए जो आलय होता है वो देवालय होता है। आगे चलते हैं, पीतांबर में कौन सा समास है? यहां पर मैं डाउट क्लियर करूंगा, बहुत सरल उदाहरण लिया ना, क्यों लिया इसके बारे में बताऊंगा। पीतांबर में कौन सा समास है? तो देखिए सीधा पीतांबर में अगर पूछा कि सीता पीतांबर में कौन सा समास है तो हम जानते हैं कि इसमें बहुव्रीहि समास होगा। लेकिन अगर वो प्रश्न यूं देता है कि पीतांबर ओढ़े व्यक्ति जा रहा है, तो इसका मतलब यह होगा कि पीले वस्त्र पहने हुए व्यक्ति जा रहा है, तो उस कंडीशन पे अगर होता तो कर्मधारय हो जाता। कई बार यह समास क्या है, वाक्य में प्रयोग करके पूछते हैं, तो उस शब्द में जो समास है वो नहीं होता, उस वाक्य के अनुसार उसका अर्थ निकाला जाएगा, पद के विग्रह के अनुसार उसका अर्थ निकाला जाता है। विशेषण विशेष्य युक्त समास कौन सा होता है? विशेषण और विशेष्य युक्त। तो आप देखेंगे विशेषण विशेष्य संबंध जो होता है किसमें होता है? द्वंद्व में होता है क्या? राइट कर दूं? नहीं, ये तो कर्मधारय के अंदर होता है विशेषण विशेष्य संबंध। देखिए समास का बहुत बड़ा खेल होता है। जैसे मैं आपको छोटा सा एग्जांपल बताऊं, आप जानते हैं जैसे मैंने कहा अच्छा है ना, आ, और बुरा, तो यहां पे आप सीधा कौन सा करोगे? द्वंद्व समास करोगे। करोगे कि नहीं करोगे? बोला हाँ सर द्वंद्व समास करेंगे। थोड़ा सा एक सेकंड, इसकी ये थोड़ा, हाँ ठीक है, तो इसमें आप द्वंद्व समास कर दोगे। लेकिन जैसे मान लो एक लंगड़ा और लूला इस प्रकार से हो तो यहां पे और आता है। जैसे लाभ और हानि, ठीक है, दिन और रात, तो अब यहां पे मैंने जो और लगाया है, कई जगह आपने या भी लिखा हुआ दिखा देखा होगा। ये क्यों होता है? कहीं पर और होता है, कहीं पर या होता है। ये इसलिए होता है क्योंकि जैसे अगर मैंने कहा लाभ हानि में कौन, लाभ हानि का विग्रह क्या होगा, तो आप सब लोग लाभ हानि का जो विग्रह है वो विग्रह को कैसा करोगे? लाभ हानि का आप विग्रह करोगे लाभ और हानि। लेकिन मैंने कहा व्यापार में लाभ हानि होते रहते हैं, उस कंडीशन पे आप कौन सा करोगे? लाभ या हानि। जैसे मैंने कहा मोहन दिन रात पढ़ता है, तो मोहन दिन और रात पढ़ता है, लेकिन दिन रात सीधा करूंगा तो दिन या रात। तो ये वाक्य में प्रयोग पे डिपेंड करता है कि कहां कौन सी चीज आएगी, या कहां आएगा और अथवा कहां आएगा। उसके बाद है मृग नयनी में कौन सा समास है, तो कर्मधारय, द्वंद्व, बहुव्रीहि या तत्पुरुष, इनमें से कौन सा समास है? तो आप देखिए मृग कि अब ये भी बहुत बढ़िया उदाहरण है, हम इसका विग्रह करते हैं, आप सब क्या करोगे इसका विग्रह फटाफट कमेंट बॉक्स में करके बताएं, इसका विग्रह आप लोग क्या करोगे? मृग के समान नयनों वाली, है ना। और हम किताबों में भी यही पढ़ते हैं कि मृग के समान नयनों वाली, लेकिन सोच के देखिए क्या ये विग्रह सही है? नहीं, ये सही नहीं है। रीजन कैसे? देखिए, मृग के समान कौन से नयन होते हैं? हम जो तुलना करते हैं क्या वो मृग से तुलना करते हैं नयनों की या मृग के नयनों से तुलना करते हैं? तो इसका सही विग्रह होता है मृग के नयनों के समान नयनों वाली, है ना। लेकिन मृग नयनी, मृग नयनी हिरण की जैसे कौन से, उसका इसका मतलब ये हो गया कि सींग है, चार पैर है उसके आंखों के, नहीं, ऐसा नहीं। मृग के नयन सुंदर होते हैं और जो मृग नयनी, जिस स्त्री को, जिस स्त्री के नेत्र मृग के नयनों के समान सुंदर बताया गया वो मृग नयनी होगी। ठीक है, कोई सा भी हो इसका उदाहरण जो राइट आंसर होगा कर्मधारय होगा, लेकिन विग्रह सही पता होना जरूरी है। जैसे शिव के त्रिलोचन में कामदेव कांप उठा, शिव के त्रिलोचन त्रिलोचन से कामदेव कांप उठा, तो आप देखेंगे रेखांकित पद में कौन सा समास है, तो शिव के त्रिलोचन से कामदेव कांप उठा। अब सोचिए, हम आंख बंद करके सीधा बहुव्रीहि कर देंगे, लेकिन बहुव्रीहि होगा क्या यहाँ? मुझे नहीं लगता यहाँ बहुव्रीहि होगा, आप सब समझदार हैं। देखिए, सीधा त्रिलोचन होता तो तीन है लोचन जिसके, अर्थात शिव, तो हम बहुव्रीहि कर देते, लेकिन ये तो खुद कह रहा है शिव के तीसरे लोचन से कामदेव कांप उठा, तो इसका मतलब यहां पे द्विगु समास होगा। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, क्योंकि सीधा त्रिलोचन का नहीं पूछा गया आपसे, बल्कि शिव के तीसरे लोचन से कांप उठा, तो यहां पे होगा द्विगु समास, बहुव्रीहि समास नहीं होगा। अगर आपने कर दिया है तो गलत है। त्रिलोचन ने, अब देखिए त्रिलोचन ने कामदेव को भस्म कर दिया। देखो मैं एक जैसे प्रश्न लाता हूं, रीजन, ताकि आपके डाउट एकदम क्लियर हो जाए। अब देखिए त्रिलोचन ने कामदेव को भस्म कर दिया, अब यहां पे ये क्या कहना चाहता है कि शिव ने कामदेव को भस्म कर दिया, तो यहां होगा बहुव्रीहि, जबकि पिछले में क्या था, शिव के त्रिलोचन से कामदेव कांप उठा। तो देखिए एक ही शब्द दो वाक्यों में आया, दोनों बार अलग अलग जो इसका विग्रह है। बच्चा और बच्ची का शुद्ध समस्त पद क्या होगा? तो बच्चा बच्ची। अब कहीं गलती से कहते नहीं बच्चा और बच्ची दोनों मिलके बच्चे हो गए, है ना, बच्चे हो गए तो एक नंबर का बच्चा हो जाएगा, देख लेना फिर। ये तो ठीक है, इसमें माइनस मार्किंग नहीं है, वरना गड़बड़ हो जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं, यथाशक्ति। हम तो यथा देखते ही सीधा कहां चले जाते हैं, अव्ययी भाव, लेकिन ये तो पूछ रहा है समास विग्रह। यथाशक्ति अर्थात शक्ति से बाहर, शक्ति से अधिक, शक्ति भर, शक्ति से बढ़ चढ़कर। बहुत ही गजब ऑप्शन है। यही होता है टफ पेपर का निशान, मतलब टफ पेपर की निशानी यही होती है, इसमें ऑप्शन खतरनाक होते हैं। हम लोगों ने पढ़ रखा है किताब में यथाशक्ति शक्ति के अनुसार, अल्लो सा ऑप्शन में शक्ति के अनुसार है ही नहीं, लो बैठ जाओ। अब हमें इस शब्द को देखना होगा, यथाशक्ति।
अर्थात जितनी शक्ति है उसमें, तो शक्ति से बढ़ चढ़कर बोला क्या? नहीं बोला। क्या शक्ति से बाहर? नहीं। शक्ति से अधिक? नहीं। अर्थात शक्ति भर प्रयास किए, जितनी शक्ति है उतना प्रयास किए, यथा मतलब जितना है उतना प्रयास किया। तो राइट आंसर क्या होगा? शक्ति भर। विश्वम भर। अब देखिए इसमें कौन सा समास है, जल्दी से बताइए। जल्दी से आप बताएंगे तो फटाफट एकदम सही बता देंगे। उपपद तत्पुरुष नहीं है, बल्कि इसमें है अलुक तत्पुरुष है। तो लुप्त पद कौन सा होता है सर? उसमें लुप्त पद में आता है रेल गाड़ी, है ना। तो सर उपपद कौन सा होता है? जैसे पादप, ये होता है उपपद। सर नए तत्पुरुष कौन सा होता है? नए होता है जैसे नास्तिक होता है कि नहीं होता है? तो सर अलुक इसमें कैसे हुआ? इसमें क्या होता है कि कारकीय विभक्ति किसी न किसी रूप में उसमें छिपी रहती है। मतलब देखिए विश्व का भरण करने वाला, अब ये जो विश्व का का भरण का कहां है, ये का जो है ना, ये देखिए बिंदी के रूप में आया। ऐसे ही आपने सुना होगा एक वो शब्द आता है युधिष्ठिर, आधा एक आध, आ, आता है नहीं आता युधिष्ठिर। अब इसमें युद्ध प्लस स्थिर होता है, लेकिन युधिष्ठिर। ऐसे ही देखो जैसे एक शब्द आता है धनंजय, धनंजय, ठीक है। तो ये धनंजय क्या है? धन पर विजय प्राप्त करने वाला। तो ये बिंदी क्या है? ये कारकीय विभक्ति जो होती है वो किसी न किसी रूप में उस शब्द के साथ ऐड होती है। तो इसमें होगा अलुक तत्पुरुष। ये मैंने समास में बहुत बढ़िया तरीके से बता रखा है, अगर आपने क्लासेस ली हो तो। हाँ, उसके बाद आप देखेंगे निम्न में से किस समास में उत्तर पद प्रधान नहीं होता है। अब हम क्या करेंगे, उत्तर पद प्रधान देखा, देखते ही टूट पड़ेंगे, लेकिन अगला पूछ रहा है नहीं होता है। तो निम्न में से किस समास में उत्तर पद प्रधान नहीं होता है? तो आप देखें कर्मधारय तत्पुरुष का भेद होता है, तत्पुरुष में होता है, द्विगु में होता है, ठीक है। तो फिर किसमें नहीं होता? द्वंद्व में दोनों ही पद प्रधान होते हैं, उत्तर पद प्रधान नहीं होता। समास शब्द का अर्थ क्या होता है? व्यास, सार, टिप्पणी या संक्षेप। क्या होता है? संक्षेप होता है, टिप्पणी होता है, व्यास होता है, सार। ये तो विलोम होता है, समास का विलोम व्यास बताया गया है। सार नहीं होता, बल्कि क्या होता है? संक्षेप होता है। आज के प्रश्न बहुत, हर टेस्ट में जबरदस्त प्रश्न आ रहे हैं और उम्मीद करता हूं आज भी आपके पचपन प्लस सही होंगे। अंतिम पद प्रधान किसमें होता है? किस समास में अंतिम पद प्रधान होता है? ये क्या प्रश्न पूछ लिया आप? तत्पुरुष, कर्मधारय, अव्ययी भाव, बहुव्रीहि। इसमें तो अन्य पद प्रधान होता है, इसमें प्रथम पद प्रधान होता है, ठीक है। इसमें विशेषण विशेष संबंध ये इसी का भेद है, लेकिन यहां पर हम राइट तत्पुरुष को ही करेंगे, अंतिम पद प्रधान होता है, ठीक है ना। तो क्लियर है, आगे चलते हैं।
सर सिज, सर सी ज, सरसी में जन्म लेने वाला कौन सा समास है? बहुव्रीहि, संबंध, संप्रदाय, अलुक तत्पुरुष। बहुत बढ़िया है, बताइए। देखिए सरसिज में कौन सा समास है? आज 18 नंबर प्रश्न आपको क्वेश्चन मार्क के रूप में मिलता है। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्या यहाँ बहुव्रीहि समास होगा, क्या संबंध तत्पुरुष है ना हो सकता है, क्या संप्रदान तत्पुरुष हो सकता है, क्या अलुक तत्पुरुष? सरसिज, अब देख लीजिए सरसी में जन्म लेने वाला, सर में जन्म लेने वाला कौन सा होगा? इसका आंसर आप लोग YouTube पर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। ये 18 नंबर आज हो सकता है एक ही क्वेश्चन दूं आपको, ये मुझे पता रहता है ताकि आप कितने, इसका मैं नहीं बताऊंगा, इसका मैं आपको पिन करूंगा, आपको कमेंट बॉक्स में ही देखना होगा। पटमार में कौन सा समास है? नया तत्पुरुष बिल्कुल नहीं है, नया में तो न आस्तिक न होनी इस प्रकार से होता है, है ना। अलुक तत्पुरुष बिल्कुल नहीं होगा, इसमें किसी न किसी रूप में कार्य की अभिव्यक्ति छिपी रहती है। उपपद तत्पुरुष बिल्कुल नहीं होगा, तो पीछे कौन सा बचा? संप्रदान। कई बार ये भी होता है हम तीन जो नहीं होते हैं उनको ढूंढ लो तो अपने आप उत्तर निकल आता है। रेलगाड़ी सब 2007 पटवारी के अंदर ये पहली बार आया था, लोगों को हिलाकर रख दिया था इस शब्द ने, क्योंकि उस वक्त मैंने भी पटवारी का पेपर दिया था और मेरे ये गलत हुआ था। तो रेल, ओ सॉरी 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 सॉरी, ये नहीं था, वो हवन सामग्री था। ये तो आया था 2012 सेकंड ग्रेड पेपर में आया था, है ना। रेल और गाड़ी, रेल से चलने वाली गाड़ी, पटरी पर चलने वाली गाड़ी या रेल पर चलने वाली गाड़ी, बहुत गजब था। अब देखिए ये चलो खारिज कर दिया जाए, रेल से ये भी अपन खारिज कर देते हैं, लेकिन पटरी पर चलने वाली गाड़ी और रेल पर चलने वाली गाड़ी, अब हम जानते हैं रेल को ही पटरी कहते हैं, लेकिन फिर भी इसका सही आंसर क्या था? रेल पर चलने वाली गाड़ी। तो ये बहुत बढ़िया प्रश्न है, ऐसे इनको कम मत आंकिएगा कभी। हाँ जी, किस शब्द में तत्पुरुष समास है? किस शब्द में तत्पुरुष समास है बताइए। महादेव, पंचवटी, गृह आगत, ग्रंथरत, है ना। तो बहुत बढ़िया तत्पुरुष समास है। महादेव तो नहीं होगा, क्यों महान है जो देव, यूं कर लें, अब शिव जी के लिए कर लें तो भी। पंचवटी भी नहीं होगा। अब आती है ग्रंथरत, है ना, गृहागत। अब देखा जाए तो ग्रंथरत और गृहागत में आपको कंफ्यूजन होना स्वाभाविक है। अब या तो ग्रंथरत करो, अब इसका क्या है, जो ग्रंथ लिखने में रत है, इस प्रकार से बनेगा। याद रखें, ग्रह को आगत, कुछ लोग ग्रह से गत कर देते हैं। याद रखें यहां तत्पुरुष तो है, लेकिन तत्पुरुष का अन्य भेद है, लुप्त पद तत्पुरुष है, लेकिन यहां पर पूर्णतः तत्पुरुष समास है। इसका राइट आंसर डी होगा। किस शब्द में तत्पुरुष समास है? आत, आत्मन होगा, आत्मम नहीं है, ये गलत लिखा हुआ है। आत्मन, अनिच्छा, घनश्याम, तिरंगा, बहुत बढ़िया। तो देखिए अनिच्छा में आप जानते हैं कि नया तत्पुरुष होगा, न इच्छा होगा, ठीक है।
आत्मन, ठीक है, घन श्याम, घन श्याम, तो ये तो कर्मधारय है, ये क्या है? कर्मधारय है। तिरंगा, ये हो जाता है द्विगु या बहुव्रीहि कह सकते हैं इसको। अनिच्छा, ये भी। अब बताइए तत्पुरुष समास किसके, क्या आत्मन में तत्पुरुष समास है या नहीं है? तीन ऑप्शन में अगर गलत कर देता हूं, ये भी 18 के बाद बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसको भी आपके लिए क्वेश्चन मार्क के रूप में छोड़ दें। 13 मैंने छोड़ा था बता दिया, 25 का मैंने पिछले टेस्ट में बता दिया, 44 का छोड़ा था वो भी मैंने उसी वक्त क्लियर कर दिया। विस्मयादिबोधक वाले को पिन कर दिया है, नहीं किया तो मैं पिन कर दूंगा, मैंने कमेंट शायद कर दिया है उसमें, ठीक है। 18 नंबर और 22 नंबर बहुत बढ़िया प्रश्न है, ये पीछे पेपर में आए हुए हैं और अगर आपने देखा हुआ है तो भी कमेंट करें, और कमेंट नहीं बल्कि कहें कैसे हैं, ये तीनों क्यों नहीं है, तब जाके ये प्रश्न समझ में आते हैं। ये प्रश्न भी मैं यहां छोड़ता हूं। चंद्रशेखर, बहुत ही देखते ही पता लग जाता है कि यहां पर कहीं ना कहीं बहुव्रीहि समास है। चंद्रचूड़, चंद्र है जिसके चूड़ में अर्थात सिर में, कौन सा होगा? बहुव्रीहि समास है। आगे देखिए, उसके बाद आते हैं किस शब्द में तत्पुरुष समास है? निडर, तुलसीकृत, लंबोदर, सज्जन, ठीक है। सत है जो जन, ये तो हो गया कर्मधारय, ये कौन सा हो गया? कर्मधारय, ठीक है। उसके बाद तत्पुरुष लंबोदर, तो यहां हो गया कौन सा हो गया? बहुव्रीहि हो गया कि नहीं हुआ? बहुव्रीहि हो गया। निडर, तो यहां पे निडर, अब देख लीजिए क्या यहां पर कहीं ना कहीं तत्पुरुष है? नहीं, तो तुलसी द्वारा कृत, यहां कौन सा है? तत्पुरुष समास है, राइट होगा सी। वन मानुष में कौन सा समास है? तत्पुरुष है और तत्पुरुष का लुप्त पद तत्पुरुष है, वन में रहने वाला मानुष। अव्ययी भाव समास कौन सा है? देश भक्ति, दान वीर, यथाशक्ति, महावीर, तो ये तो देखते ही पता लग गया कि इसमें यथाशक्ति होगा। बारह सिंगा शब्द में कौन सा समास है? देखिए देखा जाए तो बारह सिंगा एक जानवर विशेष का नाम है, इसलिए इसमें बहुव्रीहि होगा। कहीं गलती से बारह है सिंह जिसके कर दिया तो बारह सिंह वाला जानवर मत कर देना, बहुव्रीहि समास है क्यों जानवर विशेष है। उसके बाद में आप देखेंगे किस शब्द में द्वंद्व समास है? राम लक्ष्मण, सर्प, सर्प नकुल, वाणी विनायक, सॉरी नहीं पूछ रहा है, देखिए मैंने भी नहीं पढ़ा, ये गलती किसी से भी हो सकती है, कोई विद्वान नहीं है, विद्वान वो है जिसने स्मार्टली पेपर हल किया, नहीं है। तो राम लक्ष्मण में तो साफ दिखाई दे रहे हैं, सर्प और नकुल में साफ दिखाई दे रहे हैं, वाणी यानी सरस्वती, विनायक यानी गणेश जी में साफ दिखाई दे रहे हैं, वाक वीर, वाघवीर में द्वंद्व समास नहीं है, है ना।
इनमें से किस शब्द में कर्मधारय समास नहीं है? ये पूछ रहा है नहीं है, तो महान है जो पुरुष, ठीक है, महान है जो आत्मा, काला है जो सांप, राजपुरुष नहीं है। राजपुरुष, महात्मा, काला सांप, ये सारे तीनों के तीनों हैं। मैं कह रहा हूं तीन, कई बार तीन जो आंसर नहीं है वो ढूंढ लो तब भी पता लग जाएगा। निर्विवाद, बिना विवाद के सामासिक पद का सही विग्रह क्या होगा? सही विग्रह है, सॉरी सही, इसमें कौन सा समास है? प्रश्न थोड़ा गलत टाइप कर दिया। कौन सा समास है निर्विवाद, बिना विवाद के? बताइए, बहुत बढ़िया है, लेकिन ये तो पूरा मुझे लग रहा है ऑप्शन गलत टाइप कर दिया है ना। एट प्रेजेंट हम इन ऑप्शंस की बात करें, इसमें इसमें डी ऑप्शन राइट होगा। निर, निर को हम विशेषण रूप में लेंगे तब जाके बिना विवाद के। नकटा, नाक है जिसकी कटी, नाक जिसने काट ली हो वो नकटा नहीं होता, जिसके नाक ना हो वो नकटा, नाक जिसकी कट गई हो वो होता है नकटा, है ना। इकतीस, ये भी बहुत अच्छा अच्छा है। इकतीस का क्या होगा? बहुव्रीहि कर्मधारय द्वंद्व, इसका विग्रह क्या होगा? सबसे पहले एक और तीस, याद रखना ऑप्शन में आपको तीस और एक ये भी मिलेगा, तो दोनों ही मिलेंगे, लेकिन हमें ये सही करना है क्योंकि दोनों जोड़ोगे तो ये होते इकतीस ही हैं। ज्यादा गणित में मत जाना वरना गलत हो जाएगा, है ना। चलिए, शिवार्पण, शिव के लिए अर्पण, शिव को अर्पण, कुछ भी कर दो, ये पूछ रहा है शब्द में कौन सा समास है, तो यहाँ पे तत्पुरुष समास माना जाएगा। आगे चलते हैं, इनमें समास की दृष्टि से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? रात भर, अब यही समास है क्या? भर लग गया, बिल्कुल है साहब। भूमिगत, भूमि को गत तत्पुरुष समास लग रहा है बिल्कुल। चराचर, चर और अचर द्वंद्व समास ये भी लग रहा है। प्रत्यारोप, प्रति आरोप नहीं, यहाँ प्रति उपसर्ग होगा और आरोप होगा, तो ये कर्मधारय नहीं अव्ययी भाव के अंतर्गत आएगा। समास के कितने भेद हैं? पांच, सात, तीन, छह। बहुत बढ़िया प्रश्न है, सरल है। इसमें तीन भेद हैं, आप सब जानते हैं, नहीं है छह भेद हैं, छह ही है ना, या तो सर गलत बता रहे हो। किस शब्द में कर्ण तत्पुरुष हैं? कर्ण, पथ से भ्रष्ट जीवन का, जीवन का दान, गुण से युक्त स्वर्ग पतित। देखिए कर्ण पूछा है, पथ से भ्रष्ट, ये तो अपादान है, ठीक है, ये तो हो ही नहीं सकता। गुण से, गुणों से युक्त, राइट आंसर होगा बी। ये अपादान है, ये अपादान है, ये संबंध है। कौन सा समास विग्रह गलत है? कौन सा समास विग्रह गलत है? चार है जो रास्ते, चौराहा या मतलब राहें होगा। तपोधन, तप ही है धन जिसका, ये अच्छा ये तो ठीक है, समास विग्रह गलत पूछ रहा है। नीलोत्पल, नीला है जो उत्पल, ये तो सही है। राष्ट्र के लिए भक्ति, तो राष्ट्रभक्ति क्या होती है? देखिए बहुत बढ़िया है ये। चौराहा, चार है जो राहें वो होगा, या चार, सोचिए है जो आएगा क्या?
है जो तो किसमें आता है? कर्मधारी में आता है। चार राहों का समूह होता है चौराहा, तो गलत विग्रह कौन सा होगा? ए होगा। राष्ट्र के लिए भक्ति सही होगा, कहीं गलती से राष्ट्र की भक्ति मत कर देना, ये अच्छे प्रश्नों में से एक प्रश्न है। आगे देखिए, विधानसभा बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। विधान, विधान के लिए सभा, विधान, विधन, विधन लिख दिया इसने, गलत लिख दिया। विधान से सभा, विधान में सभा, विधान की सभा। तो देखिए विधान के लिए सभा होगा। इनमें से किस समासिक पद का विग्रह सही नहीं है? उत्तरोत्तर, ये बहुत बढ़िया है, समझ विग्रह सही नहीं। नीति में निपुण, मात्राओं पे मत जाना, नीति में निपुण, नीति निपुण। विवाहेतर, विवाह से इतर, लघुत्तर, लघु है जो उत्तर, लघुत्तर, उत्तरोत्तर, उत्तर में उत्तर नहीं होता, ये गलत है। उत्तरोत्तर विकास हो रहा है, मतलब उत्तर के बाद उत्तर। किस विकल्प में बहुव्रीहि समास है? त्रिभुवन, पंचपात्र, चतुरानंद, चतुर्युग। तो देखिए बहुव्रीहि समास पूछा इसने, चतुर है आनंद, पंचपात्र, त्रिभुवन, चतुर्युग। अब देखिए ये बड़ा खतरनाक हो गया प्रश्न, क्योंकि ये चारों के चारों कहीं ना कहीं देखा जाए तो किसके एग्जाम्पल है? बहुव्रीहि। लेकिन हमें तो ये कह रहा है निम्न में से कौन सा बहुव्रीहि समास है? पंच पात्र, चतुर है आनंद, है ना, चतुर्युग, त्रिभुवन। और मतलब बहुत बढ़िया प्रश्न है। अगर इस प्रश्न का आंसर, ये तीसरा प्रश्न दे रहा हूं मैं, अठारह, बाईस और बयालीस, तीसरा प्रश्न दे रहा हूं। ऐसे प्रश्नों में आप क्या हल करोगे? क्या इस प्रश्न में कोई गलती है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, ठीक है। मैं बाकायदा फिर रिपीट कर देता हूं अपनी बात को, पिन कर दिया गया है, अगर नहीं किया गया है तो मैं आ, आप देख लेना कमेंट बॉक्स में, मैं उसे अभी आ, इस वीडियो के बाद तुरंत पिन कर दूंगा। कर्ण तत्पुरुष समास नहीं है। मन से माना तुलसी द्वारा कृत, ईश्वर द्वारा दत्त, पद से च्युत। आप बताइए, बहुत ये भी इस तरह का बढ़िया प्रश्न है। कर्ण तत्पुरुष नहीं है, से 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 चलेगा, लेकिन आप सब जानते हैं इसका राइट आंसर होगा पद से च्युत, क्योंकि यहां अपादान होगा। कौन सा होगा? अपादान होगा। उसके बाद आप देखेंगे सुपुरुष, सु उपसर्ग है, कर्मधारय हो गया। किस विकल्प में द्वंद्व समास नहीं है? दाल और भात, भूत और प्रेत, शुभ शुभाशुभ, शुभ और अशुभ, शुभागमन, शुभ है जो आगमन। तो इसका राइट आंसर होगा डी। उसके बाद आप देखेंगे किस शब्द में अव्ययी भाव समास है, ठीक है, किस शब्द में अव्ययी भाव समास है, नहीं है, सॉरी अव्ययी भाव समास नहीं, यथा साध्य में तो है, आजन्म में है, आमरण में, श्रम साध्य में नहीं है। नीति निपुण शब्द का सही विग्रह क्या होगा? नीति का निपुण, के लिए निपुण, नीति से निपुण या नीति में निपुण।
तो राइट आंसर था नीति के लिए, नीति में निपुण। गुरु दक्षिणा बहुत ही अच्छा विग्रह, क्योंकि अक्सर हम गुरु की दक्षिणा कर देते हैं, लेकिन नहीं, गुरु के कारण दक्षिणा नहीं, गुरु के लिए दक्षिणा होती है। तो राइट आंसर होगा बी। सिंह रूपी नर, सिंह रूपी नर। 49 क्वेश्चन हो चुके हैं, बस 11 क्वेश्चन और 11 मिनट से कम। गुरु दक्षिणा गुरु के लिए, गुरु के, अच्छा ये हो गया। सिंह रूपी नर, रूपी आ गया, इसका मतलब नरसिंह। क्या होगा इसका राइट आंसर? नरसिंह होता है, नरसिंह। ये प्रश्न मैंने क्यों दिया है मैं आपको कारण बता दूं, क्योंकि कई बार वो विग्रह देखकर पूछ सकते हैं इसका सामासिक पद क्या होगा। तो सिंह रूपी नर अर्थात नरसिंह, कहीं सिंह नर मत कर देना गलती से, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे किस समास में प्रथम पद प्रधान होता है, ये तो फिर आ गया, रिपीट हो गया ना, अब यही भाव। उसके बाद में नील कमल, ये देखो टाइपराइटर हमारा इस बार थोड़ा नया है, थोड़ी गलतियां रह चुकी है। नील कमल में कौन सा समास? नीला है जो कमल, तो इसमें होगा कर्मधार्य। उसके बाद निम्नलिखित में से अव्ययीभाव समास कौन सा है? अब विद्यालय, मनमाना, कनफटा, भरपेट, तो आप फटाफट आंसर दीजिए इसका बावन। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं कितने जने सही आंसर देते हैं। 1500 2000 स्टूडेंट आप देख रहे हो, आप इसका आंसर जरूर देवें। तो इसका राइट आंसर होगा भरपेट। बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा? त्रिफला, चक्रधर, यथासंभव, धर्मी। ये भी चलो ये तो मैं बता ही देता हूं इसको। बहुव्रीहि समास का उदाहरण, इनमें से बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा? यथासंभव नहीं होगा, धर्मवीर नहीं होगा, त्रिफला नहीं, इसका राइट आंसर होगा चक्रधर। मैंने आपको तीन ही प्रश्न दिया आज, अठारह, बाईस और बयालीस। पचपन तक आ चुके हैं हम। निम्नलिखित में से कौन सा पद तत्पुरुष समास है? नवरात्र, अनुदिन, धर्माधर्म, पदगत। बहुत बढ़िया है, बताइए देखिए क्या नवरात्र होगा? संख्या आ चुकी है। क्या अनु उपसर्ग आ चुका होगा? नहीं होगा। क्या धर्म और अधर्म, ये तो द्वंद्व है, तो कौन सा होगा? पदगत। जिस समास में दोनों पद प्रधान हो वह क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है द्वंद्व समास, है ना। उसके बाद आप देखेंगे सत्तावन नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सा शब्द सामासिक पद नहीं है? तिरंगा, शारीरिक, रंगमंच, यथाशक्ति। ये भी बहुत बढ़िया, मुझे ये भी प्रश्न अच्छा लगा जब मैंने पहली बार देखा था, पीछे आया हुआ प्रश्न है। तिरंगा में समास है, रंगमंच, यथाशक्ति, शारीरिक में तो एक प्रत्यय लगा हुआ है, ये कैसा समास है? कोई समास नहीं है। किस शब्द में द्वंद्व समास नहीं है? हानि लाभ, भाई बहन, सीताराम, परशुराम। तो परशुराम तो एक ही व्यक्ति था ना, कहीं गलती से पशु और राम कर दे, है ना, गड़बड़ हो जाएगी, तो ये होगा परशुराम। अब अगले दो क्वेश्चन जो हैं वो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और आपको आंसर देने हैं। अब की बार कमेंट में देखना है ईमानदारी से, ईमानदारी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा प्लीज। आपसे रिक्वेस्ट है, आप ज्यादा से ज्यादा स्टेटस लगाएं, कुछ नहीं होगा, कॉपी करना है लिंक और शेयर करना है स्टेटस पे, इससे आपका कुछ भी नहीं जाएगा, लेकिन हमारी मेहनत साकार हो जाएगी। तो प्लीज आप जो भी छोटे भाई बहन, छोटे भाई बहन हो, कुछ बड़े हैं, सीनियर्स हैं, कुछ छोटे हैं, उन सबसे मेरा अनुरोध है कि चाहे कुछ भी माने, एक अच्छा टीचर माने, कुछ भी समझें, आप प्लीज सपोर्ट करें थोड़ा बहुत, है ना।
कौन सा सामाजिक सामासिक पद, कौन सा सामासिक पद सही नहीं है? चार मास का समाहार चातुर्मासिक, ठीक है। हस्त द्वारा लिखित हस्तलिखित, विवाह से इतर विवाहितर, भय से आक्रांत भयाक्रांत। अब ये पूछ रहा है कौन सा सामासिक पद सही नहीं है? चार मास का समाहार चातुर्मासिक होता है या चातुर्मास होता है? सबसे बड़ी ये बात है, लेकिन ये पकड़ में आपके नहीं आई हुई होगी। चातुर्मासिक नहीं होता, चातुर्मास होता है। राइट आंसर होगा ये, ठीक है। और मैंने कहा था ना अब ये क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन है, और ये लास्ट दो क्वेश्चन, किस शब्द में द्विगु समास नहीं है? चौराहा, त्रिभुज, चतुरानंद, सप्ताह। बहुत बढ़िया है ये प्रश्न, सरल लग रहा होगा, बताइए राइट आंसर, राइट आंसर क्या होगा? द्विगु किसमें नहीं है? सप्ताहन, त्रिभुज, चौराहा, चतुरानन, किसमें नहीं है? और आज का अंतिम प्रश्न कहते हैं कि अंत भला तो सब भला। लास्ट क्वेश्चन सही तो इसका मतलब आपका सिलेक्शन पक्का। द्वंद्व समास किस शब्द में नहीं है? हरिहर, गौरीशंकर, शीतोष्ण, मंत्री परिषद। बताइए जल्दी से, तीन सेकंड के अंदर बताना है। वन टू थ्री बता दिया होगा अब तक तो आपको। हरिहर अर्थात हरि और हर, गौरी और शंकर, शीत और उष्ण, मंत्रियों के लिए परिषद, ये नहीं होगा। अब जैसे ये शीतोष्ण है ना, तो देखिए शीतोष्ण में हमने कर दिया द्वंद्व, है ना, लेकिन कई बार शीतोष्ण में कर्मधारी भी होता है, अगर ऑप्शन में ये नहीं हो तो, तो उसमें ये होता है शीत है जो उष्ण है जो, तो कई बार ध्यान रखना इस ऐसे वाक्यों में कर्मधारय भी होता है। ये मैंने अपनी क्लासेस जो थी उसमें बता रखा है, जो अपनी टॉपिक वाइज क्लासेस हुई थी उसमें बहुत अच्छे से बता रखा है, ठीक है। तो मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए, आपकी विजय निश्चित है। Thanks for watching video. Smile रखिए, कॉन्फिडेंस रखिए, आत्मविश्वास रखिए, आपका सिलेक्शन सुनिश्चित है, कोई आपके सिलेक्शन को नहीं रोक सकता, क्योंकि ये REET पात्रता परीक्षा हम सौ नहीं, हम एक सौ दस का स्कोर भी क्रॉस कर जाएंगे। ये मात्र पात्रता है, टारगेट तो नब्बे, किसी का तिरासी, जो कैटेगरी अनुसार छूट दी गई, लेकिन हमारा टारगेट छोटा नहीं होना चाहिए। हमारा टारगेट है, हमारा टारगेट मैं कब से, जब से टेस्ट ले रहा हूं, एक ही टारगेट है, सौ क्वेश्चन से हमें क्रॉस करना है बस। इसके बाद चाहे कितने भी सही हो कोई टेंशन नहीं, हम आगे सेकंड ग्रेड और ग्रेड थर्ड की तैयारी में लगेंगे, जबरदस्त तैयारी करेंगे, क्योंकि नब्बे क्वेश्चन व्याकरण के हैं और मुझे छोड़ के कहीं जाइएगा मत, नब्बे क्वेश्चन आपको छोड़ के कहीं नहीं जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं आप सबको आज की क्लास भी बहुत अच्छी पसंद आई होगी। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और सपोर्ट कीजिए। Thank you so much, good night, take care. मिलते हैं कल शाम इसी समय। Thank you so much.